देखो हम पढ़ते हैं renal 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 tubular acidosis, renal tubular acidosis. तो इसके अंदर कुछ बातें इंपॉर्टेंट हैं कि तीन तरह के इंपॉर्टेंट होते हैं, वन, टू और four. Renal tubular acidosis type one, two और फोर इंपॉर्टेंट होता है, तीसरा इतना इंपॉर्टेंट नहीं होता। दूसरे के अंदर पीसीटी जो होती है वो अफेक्ट होती है। इतनी बात समझ में आती है। अब इसके अंदर हमें पीएच देखना होता है और पोटेशियम देखना होता है। तो देखो इन सब के अंदर ही एसिडोसिस है, मेटाबॉलिक एसिडोसिस देखने को मिलती है। पीएच की बात करें तो टाइप वन के अंदर पीएच बढ़ी हुई मिलती है 5.5 से, जबकि टाइप टू और टाइप फोर के अंदर ये पीएच जो होती है वो लेस देन 5.5, लेस देन 5.5 होती है। तो अगर एसिड यूरिया है तो हमने वैसे पहचान लिया टाइप वन है, ठीक है। अब बात आती है कि इनको कैसे डिफ्रेंशिएट करें, क्योंकि दोनों के अंदर ही पीएच क्या है, कम है। तो हमें ये बात ध्यान रखनी है कि जो टाइप टू होता है उसके अंदर हाइपोकैलेमिया देखने को मिलता है, और जो टाइप फोर होता है उसके अंदर हमको हाइपरकैलेमिया देखने को मिलता है, ठीक है। वहीं बात करें टाइप वन की, तो टाइप वन के अंदर भी हमको हाइपोकैलेमिया देखने को मिलता है। Well, this is all you need to know about renal tubular acidosis.